की आज का जो हमारा टॉपिक है वो है वेंगेमस एन नॉन्विनमस स्नेक्स यह बनेमस स्नेक्स यह , इसमें आपको मैं बइन बातने वाली हूं कि कैसे नॉनविनमस एन वेंईमस snakes वैक करते है कैसे उनका डिफरण्स होता है the snakes के अगर हम इंट्रोडीक्ट acting तो यह long होते हैं, limbless होते हैं, carnivorous, reptiles होते हैं इनकी जो tail होती है, वो short होती है, jaws इनके बहुत flexible होते हैं और extension इनका possible होते हैं, मुहों अपना चौड़ा खोल सकते हैं यह अन्टार्टिका के अलावा काफी सारी जगाओं पर मिलते हैं near about 261 species है, वो इंडिया में है, और उनकी size 10 cm लेगे 10 m तक हो सकती है और इनका एक बहुत ही important role होता है, vital role होता है, वो food chain के अंदर होता है because यह red, lizard, frogs को खा जाते हैं, तो यह food chain को maintain करते हैं अब अगर venomous, यानि जहरीले सापों की बात करें, तो वो सिर्फ 15% है बाकि सारे snakes जो है, वो 80-85% non venomous है लेकिन हम तो साप का नाम सुनते ही डर जाते हैं अब देखा जाए तो कुछ examples में आपको दिखाना चाहती हूँ जैसे poisonous, जहरीले सापों की अगर बात करें, तो उसमें आ जाएगा और इसी तरह से non poisonous snakes होते हैं वो python, rat snakes, trinklet, earth snakes and blind snakes अगर उनके जो pictures है वो में थोड़े टाइम बाद आपको दिखाऊंगे तो आपको बिलकुल clear हो जाएगा यह वही जो discussion है जो मैंने आपको अभी example करके बताया है अब इसमें identification की बात करें, तो अगर आप pointed silenrical tail है यानि उसकी जो पीछे से tail है वो बिलकुल तीखी तीखी type की है तो वो कैसा हो जाएगा land snakes का example है और उसमें अगर flat tail है तो वो sneeze snake है यानि poisonous हो जाएगा अब उनके belly scales, उनके pate पर जो scales बने वे होते हैं उनका भी अलग-अलग shape होता है अगर small belly scales है तो वो non poisonous है यानि जहरीला नहीं है और belly scales अगर narrow है तो भी वो non poisonous है लिकिन अगर उसका जो scales है ventral पे वो plain type के बड़े-बड़े है तो वो poisonous हो सकता है उसके बाद सिर उनका अलग-अलग type का है small head, pit wiper का head अलग होता है, large shield किसकी face पे होती है यह कुछ अलग-अलग type के description है जिसको मैं picture से आपको समझाना चाहती हूँ इसमें pictures अगर आप देखेंगे जैसे tail अगर कोई snake है उसकी पीछे से tail जो है वो बिल्कुल pointed type की है जैसे pointed तो वो land snake हो जाएगा यानि वो non poisonous type का है और अगर पीछे से tail अगर flat type की है तो वो poisonous snake हो ज जहरीला है अब scales की बात देखिए पहला जो small belly scales से चुटे-चुटे है scales तो वो जहरीला नहीं है दूसरा देखो लंबे ऐसे narrow type के आपको दिख रहे होंगे जैसे बहुत सारी plates को join कर दिया हो वैसा है अगर तो वो non poisonous है और अगर broad बड़े-बड़े scales आपको दिख रहे हैं पूरी belly पर तो वो कैसा हो जाएगा most probably वो poisonous हो जाएगा इसी तरह से head की बात करें तो small scales pit जो है उसके face पर कैसे present है small scales present होते है वो wiper हो जाएगा इधर अगर देखो center वाले diagram में तो यहां पर laureal pit present है खड़े जैसी structure present है जो infrared detecting organ होता है वो pit wiper हो जाएगा और अगर shield है सिर के उपर बड़ी बड़े type की तो वो poisonous हो जाएगा mostly फिर jaw अगर उसका कैसा है अगर third jaw observe jaw scale अगर आप करोगे तो उसमें आप देखोगे third jaw जो है supra label shield है वो आँखो को touch करता है आप देखो black color की eye के नीचे आपको तीसरा चौथा number लिखावा दिख जाएगा तो वो कैसा हो जात होते हैं उनके अंदर fang glands होती है जो जिसको हम कहते हैं जहर गरंथी अब यह snake fangs जो होते हैं पीछे देखो आपको एक थेली जैसी structure पीछे की तरफ दिखेगी और उससे एक धागे जैसी structure आगे दातों में जूड़ी होई दिखेगी तो यह जो fangs होते हैं यह जहरीले साप में आपको वीनम निकलता हुआ भी दिख रहा होगा यह जो जहरीले दात होते हैं उन्हें कहते हैं फैंक अब देखे जब साप हमें काटता है तो वो किस तरह से काट रहा है उसके उपर भी depend करता है कि आपन पता कर सकते हैं कि यह जहरीला है या नहीं है अगर किसी साप ने कि बहुत सारे असे छोटी छोटे दातों की निशान जैसे दिख रहे होंगे तो वो नॉन वीनम असे यानि वो बीना जहरीला साप है अब कोब्रा जो है नाजा नाजा जिसको हम कहते हैं यह पॉजनस काटिगरी में आ चाएगा यह देखिए आपको डाइग्राम मैंने कोब्रा है अब कोब्रा प JAM करता है उसके चयान होता है कन को इस्ति पता होनने सबसे अच्छा तरीका और इसमें आपको एक चीज पता होने चाहिए है किredata ँश्तरिक खाता है इंश्तरिण Εनाश्तर में शेने वीनैंट सको दिहर बुन दिकर और सूर displays लीनाट को यी यह और ये किसका नेचर होता है, common crate का, ये common crate की एक special characteristics है, उसके बाद common crate का ये pictures भी आप देख सकते हो, common crate का जो जहर होता है, वो भी क्या करता है, दिमाग पर असर ढालता है, और इसकी female जो होती है, करीबन 10 से 12 X एक साथ देती है, फिर next जो होता है, वो होता है, रसल वाइपर, आपको एक चीच याद रखनी है, ये largest Indian वाइपर है, और ये 3 longitudinal series इसके black sports इसकी body पर present होते हैं, ये देखिए, बिल्कुल आपको sports proper दीख जाएंगे, वाइपर की body पर, और वाइपर का जो वीनम होता है, वो हमारे खून पर effect डालता है, जैसे देखो, इससे पहले मैंने जालता है, फिर non-venimus, यानि बीना जहरीले सापो की अगर आपन बात करें, तो इसमें आजाएगा red snake या धामन जिसे कहा जाता है, या rope snake भी कहा जाता है, ये northwest Africa, America, India में present होता है, ये देखिए, कुछ इस तरका होता है, बहुत ही एकदम आपको fluorescent color type का दिखेगा red snake, दिखन इतना जहरीला लग रहा है, लेकिन ये कोई जहरीला नहीं है, और non-venimus है तो इसका जहर कैसा होना जरूरी, मतलब ही नहीं जहर तो उसकी कोई बात करनी नहीं है, फिर इसकी female जो होती है, वो 10 से 28 अंडे एक साथ रिलीस करती है, उसके बाद होता है python, अजगर जिसको हम कह जाएगी और वो हमको फिर खाता है, और ये non-poisonous होता है, ये बहुत important बात है, आपने देखा होगा कही, मतलब वीडियोस आपको नैट पर दिखते हैं कि गले में अजगर डालके दिखा रहे हैं, तो वो जहरीला नहीं है, इसके लिए इस तर से गले में अजगर वजगर आपको दिखाते हैं, इसकी female करीबन एक साथ सो अंडे रिलीस करती है, और इनके अंडे दो महिनों में open हो जाते हैं, और अंदर से बच्चे निकलते हैं, तो ये था आपका जहरीले और बिना जहरीले सापों का एक छोटा सा वीडियो, I hope आपको पसंद आया होगा, और भूले